नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, बहुत से क्वेरी होते हैं सर होल्डिंग स्टॉप लॉस कैसे लगाएं SBI Securities में। तो वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले जो है SBI Securities मोबाइल ऐप जो है वो आप लॉगिन कर लो। लॉगिन करने के बाद ये वॉच लिस्ट आपको दिखाई देगा। आना है पोर्टफोलियो पे। पोर्टफोलियो पे आने के बाद जो भी आपका पोर्टफोलियो वैल्यू होगा यहाँ दिखने वाला है। डीमेट बैलेंस क्या होता है, जो भी स्टॉक्स आपका डीमेट में आ चुका है बाई करने के बाद T plus two working days के बाद यहाँ पे आपको दिखने वाला है। अनसेटल्ड स्टॉक भी आपको दिखेगा। Unsettled stock mainly delivery stock ही होता है, लेकिन जो आपने स्टॉक बाय किया है डिलीवरी में पूरे पैसे पे करके वो आपका स्टॉक डीमेट में नहीं आया अभी तक। T plus two working days लगता है, तो यहाँ पे आपको वो दिखता होगा। बीटीएसटी का कैसे स्टॉप लॉस लगाते हैं उसका मैंने वीडियो बना रखा है। T plus two working days के बाद ये स्टॉक यहाँ नहीं दिखेगा, आपको दिखने वाला है डीमेट बैलेंस में। तो डीमेट बैलेंस जो है वो आपका होल्डिंग स्टॉक है, तो जो भी है यहाँ पे होल्डिंग्स, इक्विटी है, म्यूचुअल फंड है, सब देख सकते हो। तो यहाँ पे अब मैं नीचे आ रहा हूँ। मान लो आपको स्टॉप लॉस लगाना है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में, तो मैंने इस पर क्लिक किया। जैसे ही आप क्लिक करोगे, बाय किया है, सेल करना है, सेल करो आप। यहाँ पे देख लो एक चीज़, आपने एनएसई में बाय किया होगा, कोई दिक्कत नहीं, आप बीएसई में सेल करो, किसी पे भी सेल करो, कोई कंपल्सन नहीं है। होल्डिंग स्टॉक को आप किसी भी एक्सचेंज पे सेल कर सकते हो। तो मान लो एनएसई में मैंने बाय किया हुआ था, मुझे बीएसई में सेल करना है, मैं बीएसई में सेल कर रहा हूँ। बाय किया हुआ था, सेल करना है। प्रोडक्ट टाइप हमेशा सेम होना चाहिए। डिलीवरी बाय किया था, डिलीवरी ही सेल करना है। इंट्राडे इमर्जिंग प्लेस सेल फिलहाल अभी छोड़ दो। क्वांटिटी जो भी है, क्वांटिटी आप ऑर्डर प्लेस कर दो। जैसे ही आप ऑर्डर प्लेस करोगे, यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस पुट करना है। मार्केट प्राइस है, ये आपको सेल करने का है, सेलिंग का वीडियो मैंने बना रखा है, इसको अनटिक कर दो। मान लो आपने 49, 47 में बाई किया है, मुझे लगाना है 40 रुपीज़ पे स्टॉप लॉस। तो मैंने क्या किया, 40 रुपीज़ का स्टॉप लॉस या फिर 45 रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा दिया। 45 रुपीज़ है और आएगा तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। मैंने मोर के ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो डे 9:15 से लेके 3:30 तक आपका ऑर्डर वैलिड रहेगा। आईओसी का मतलब होता है immediate order cancel, order place किया उसी समय एग्जीक्यूट होगा या कैंसिल हो जाएगा। जीटीडी ऑर्डर जो है आप 1 मंथ के लिए स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा सकते हो, लेकिन ये ऑर्डर आपको मार्केट के बीच में काम नहीं करने वाला। अगर आपको ये ऑर्डर प्लेस करना है तो आपको प्री मार्केट में 9 AM से लेके 9 7 AM के बीच में जो है ये ऑर्डर प्लेस करना होगा। मतलब 1 मंथ के अंदर 45 आता है तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, नहीं आता है तो ऑटोमेटिक ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, फिर से आपको ऑर्डर प्लेस करना होगा। फिलहाल डे वाले में आपको पर डे जो है स्टॉप लॉस लगाना होगा। मेनली होल्डिंग स्टॉक में स्टॉप लॉस कंपलसरी नहीं है। आप देखो उसके आसपास प्राइस आता है, सेल करने का मन है सेल कर दो, वो चीज़ अलग बात है। स्टॉप लॉस लगाना मैं होल्डिंग स्टॉक्स में आ, सेंस नहीं समझता, समझ गए। यहाँ पे stop loss trigger price, trigger price का मतलब होता है दोस्तों सबसे पहला प्राइस। सिंपल टर्म में समझो, ट्रिगर प्राइस कहीं कहीं आप देखोगे सबसे पहला प्राइस, इसका मतलब क्या हुआ मैं आपको बता दूं मतलब क्या हुआ। 45 का जो है आपका स्टॉप लॉस प्राइस है, 49 चल रहा है, 49, 48, 47, 46, 45, और आप 44 पुट करोगे लेगा 45 पहला, ट्रिगर प्राइस मतलब सबसे पहला प्राइस, सबसे पहला प्राइस क्या आएगा? 49, 48, 47, 46। 45 से पहले क्या आ रहा है? 46 आ रहा है। तो यहाँ पे आप 44 दोगे तो नहीं लेगा, 46 दोगे ले लेगा। 49, 48, 47, 46 पहला ये आया, उसके बाद दूसरा 45 ये आया। समझ गए? ट्रिगर प्राइस मतलब सबसे पहला प्राइस, वो चीज़ ध्यान रख लेना। तो मान लो इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ये 46 पे आएगा आपका ऑर्डर एक्सचेंज में चला जाएगा 46 से लेके 45 के बीच में, क्योंकि आप ऑर्डर सेल कर रहे हो जिस प्राइस पे बायर अवेलेबल होगा, इस पे आप टिक कर दो एरो पे, जिस भी प्राइस पे बायर अवेलेबल होगा 46 से लेके 45 के बीच में आपका ऑर्डर किसी भी प्राइस पे सेल हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर, बिल्कुल क्लियर हो गया। आप स्टॉप लॉस ट्रिगर प्राइस समझ गए क्या होता है, प्राइस समझ गए क्या होता है। अब सेल का ऑप्शन है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का वीडियो मैं कभी ले आऊँगा। सेल का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे डिलीवरी क्वांटिटी 2 है, price 45, stop loss limit 46, trigger price, confirm के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। जैसे ही क्लिक करोगे कंफर्म के ऑप्शन पे, ये आपसे ऑथोरिटी मांग रहा है hold shares and place order, तो ये आप ऑथोरिटी दे देना, क्योंकि मैंने पीओए सबमिट नहीं कर रखा है, तो पीओए सबमिट नहीं कर रखा है तो ऑथोरिटी आपको हर बार ऐसा ही देना होगा। ये आपका डी सी डी एस एल है, डिपॉजिटरी आईडी है और ये आपका Demat Account नंबर है। समझ गए? होल्ड एंड प्लेस शेयर पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आपको जो है देखना ऑर्डर प्लेस होल्ड हो जाएगा। सिंपल टर्म है, यहाँ पे ऑर्डर प्लेस होल्ड हो गया। गो टू ऑर्डर बुक, यहाँ पे ओटीपी नहीं मांग रहा है मेरे से, बहुत अच्छी बात है। ओटीपी और टीपी नहीं मांग रहा है, बहुत अच्छी बात है। ये बार बार का झंझट नहीं है, तो फिर दिक, आ, दिक्कत नहीं है आपको। यहाँ पे देख लो आपको क्वांटिटी 2 आ गया, तो ये मैंने स्टॉप लॉस ऑर्डर पेंडिंग में है, पेंडिंग में है मतलब ये ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। मान लो 45 आता है 330 से पहले तो ऑर्डर आपका ऑटोमेटिक एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर नहीं आता है तो ऑटोमेटिक आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगने वाला। फिर से आपको कल ऑर्डर सेम प्लेस करना होगा। लॉन्ग टर्म ऑर्डर कैसे प्लेस करते हैं उसका मैं अलग से वीडियो ले आऊँगा। स्टॉप लॉस तो समझ गए, होल्डिंग में स्टॉप लॉस ऐसे लगाते हैं। कैंसिल करना कैसे करना होगा ऑर्डर, सिंपल ऑर्डर बुक पे आओ, पेंडिंग दिख रहा है, पेंडिंग पे क्लिक करो, क्लिक करोगे कैंसिल का ऑप्शन आ रहा है, कैंसिल का ऑप्शन पे क्लिक करो, सिंपल टर्म है, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे देखो यस पे क्लिक करो, यस पे क्लिक करोगे आपका ऑर्डर जो है जो भी आपने प्लेस किया हुआ है वो ऑर्डर आपका कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे देखो ऑर्डर कैंसिल हो चुका है, तो यहाँ पे ऑर्डर आपका जो है कैंसिल हो चुका है। अगर मान लो मार्केट क्लोज भी होता है 330 को, आपका ऑर्डर ऑटोमेटिक ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, तो घबराने की बात नहीं। यहाँ पे आप पोर्टफोलियो में देख लेना जो भी स्टॉक्स है आपका वो आपको दिख जाएगा, क्या स्टॉक है डीमेट में, क्या आपका स्टॉक्स है वो आपको जो है यहाँ पे दिखने वाला है। सिंपल टर्म है, समझ गए आप। यहाँ पे मैं फिर से आपको दिखा दूँ, ऑर्डर बुक पे आता हूँ। ऑर्डर बुक में एक कंसर्न आपका रहता है, टुडे पोजीशन में आ जाओ। टुडे पोजीशन में देख लो यहाँ पे माइनस है, इसको स्क्वायर ऑफ मत करना, इसको जो स्क्वायर ऑफ मत करना। आपने होल्डिंग सेल किया तो सेल किया, सिंपल टर्म है, सेल किया सेल किया, इसको आप स्क्वायर ऑफ मत करना। सर जी माइनस दिख रहा है, मुझे पेनल्टी लग जाएगा क्या? कोई पेनल्टी नहीं लगने वाला है, क्योंकि आपका आपने अपना खुद का स्टॉक सेल किया। ये जो है मैं ऐसे ही छोड़ दिया हूँ इसको, तो इसको कुछ भी टच मत करना। पोजीशन में माइनस दिख रहा है, माइनस दिख रहा है। तो दोस्तों आप ऐसे जो है स्टॉप लॉस ऑर्डर प्लेस कर सकते हो होल्डिंग स्टॉक्स में, SBI Securities में। मैं आशा करता हूँ वीडियो को अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat Account लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी लाइव आता हूँ, वहाँ पर आके पूछ लेना। Social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहाँ भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।